बीजिंग ओलंपिक एक गीला गीला गड़बड़ है। ESPN के एक कमेंटेटर का कहना है कि चीन में नरसंहार कोई बड़ी बात नहीं है और विशाल पांडा जल्द ही हर जगह हो सकते हैं। इस सप्ताह के चीन समाचारों की सुर्खियों में और भी बहुत कुछ। बिना सेंसर किए चीन में आपका स्वागत है। मैं क्रिस चैपल हूँ। यह एपिसोड PC-Doctor Toolbox द्वारा प्रायोजित है। अपने पीसी को सॉफ्टवेयर क्रैश, हार्डवेयर विफलताओं और उस तरह की गड़बड़ियों से बचाएँ जो आपके जीवन को दयनीय बना देती हैं। जीवन के दयनीय होने की बात करते हुए बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक में विदेशी एथलीट, ओलंपिक एथलीट इंटरनेट न होने, खराब भोजन और गंदे कमरों की शिकायत करते रहे हैं। और इस हफ़्ते एक फिनिश स्कीयर ने उसे और उसकी टीम के रहने वाले क्वार्टर में पानी के बहाव के वीडियो साझा किए। वह पूरे हफ़्ते कमरे में पानी लीक होने की पोस्ट करती रही। अब एथलीटों और पत्रकारों द्वारा ओलंपिक में भोजन के बारे में शिकायत करने के बाद मेरे पसंदीदा राज्य संचालित मीडिया ग्लोबल टाइम्स ने एक कहानी के साथ प्रतिक्रिया दी कि भोजन कितना बढ़िया था। इसलिए मैं ग्लोबल टाइम्स के एक लेख को देखने की उम्मीद करता हूँ कि अब किसी भी दिन सभी कमरे कितने सूखे और बाढ़ वाले हैं। लेकिन क्या हम वाकई चीन को बहुत ज़्यादा दोष दे सकते हैं? आखिर उन्होंने दुनिया को बहुत कुछ दिया है, सहित जाहिरा तौर पर स्कीइंग। माना जाता है कि स्कीइंग की उत्पत्ति आमतौर पर उत्तरी यूरोप में हुई थी, लेकिन चीनी कम्युनिस्ट पार्टी का कहना है कि स्कीइंग का आविष्कार वास्तव में चीन में हुआ था टेन थाउज़ेंड साल पहले। जी हाँ, स्कीइंग प्राचीन काल से ही चीन का हिस्सा रहा है। पार्टी ये दावा कम से कम 2006 से करती आ रही है। ये बहुत स्पष्ट है ना? ठीक है, अगर यह शायद नहीं है तो ये मानव आकृतियाँ हैं जो पूरी तरह से स्की पर सभी जानवरों का शिकार कर रही हैं। और यहाँ किकर है, गुफा चित्र झिंजियांग में है। आप जानते हैं, चीनी कम्युनिस्ट पार्टी उइगर मुसलमानों पर खूनी नरसंहार कहाँ कर रही है? ठीक है, वह क्षेत्र निश्चित रूप से टेन थाउज़ेंड साल पहले चीन का हिस्सा नहीं था। आज जातीय कजाक, मंगोलियाई और अन्य अल्पसंख्यक अभी भी इस क्षेत्र में स्की करते हैं, जिन्हें पुनर्शिक्षा शिविरों में नहीं ले जाया गया है। लेकिन अजीब तरह से उस क्षेत्र के इतिहास को स्वीकार करने के बजाय कम्युनिस्ट पार्टी शिनजियांग हमेशा चीन का हिस्सा रहा है। यह कहने के लिए गुफा चित्र का उपयोग प्रचार के रूप में भी कर रही है प्राचीन काल से। और शिनजियांग की बात करें तो ईएसपीएन चीनी शासन को वहाँ सभी नरसंहारों को कम करने में मदद कर रहा है।
नॉर्थ वेस्टर्न यूनिवर्सिटी के एक स्पोर्ट्स राइटर और स्पोर्ट्स जर्नलिज्म के प्रोफेसर से एक ईएसपीएन एंकर ने पूछा कि हम चीन में ओलंपिक और नरसंहार को कैसे सुलझाते हैं। तिब्बती क्षेत्रों में नरसंहार और मानवाधिकारों के उल्लंघन के साथ और चीन में उइगरों के खिलाफ। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने यह कहते हुए बीजिंग को चुना कि यह मानवाधिकारों के लिए प्रतिबद्ध है। जे अडांडे, एक प्रशंसक और एक रिपोर्टर के रूप में आप मेरे द्वारा कही गई हर बात पर विचार करते हुए इस प्रतियोगिता का आनंद कैसे लेते हैं? अदांडे, मुझे लगता है कि यह अभी खेलों में मानक है, आपके पास एक संज्ञानात्मक असंगति होनी चाहिए। आपको विभाजित करने की आवश्यकता है। हमारे पास इस देश में अधिक मनोरंजक एनएफएल प्लेऑफ कभी नहीं था और हमारे पास प्लेऑफ देखने वाले अधिक लोग कभी नहीं थे। और फिर भी यह डैन स्नाइडर और वाशिंगटन फुटबॉल टीम के खिलाफ चल रहे आरोपों और लगातार हिलाने की चिंताओं के बीच जारी है। विविधता के बारे में चिंता और प्रतिस्पर्धी अखंडता के बारे में भी सवाल। वो सब, और फिर भी हम अभी भी खेलों का आनंद ले रहे हैं। चिंता मत करो, यह बदतर हो जाता है। और हम चीन के मानवाधिकार रिकॉर्ड की आलोचना करने वाले कौन होते हैं, जब हमारे पास निहत्थे नागरिकों पर राज्य के एजेंटों के हमले होते हैं और इस देश के विभिन्न राज्यों में हमारे रंग के लोगों के मतदान अधिकारों पर हमले होते हैं। इसलिए खेल मुझे लगता है कि यह संभव है और यदि आप स्वयं वास्तविक खेलों का आनंद लेना चाहते हैं तो सब कुछ बंद करना पहले से कहीं अधिक आवश्यक है। तुम्हें पता है कि उसे कुछ अच्छे अंक मिले हैं। दोस्तों, एनएफएल में चोट लग रही है, इसलिए हमें झिंजियांग में नरसंहार के बारे में चुप रहना चाहिए और ओलंपिक का आनंद लेना चाहिए। एंकर के क्रेडिट के लिए वह चीन के बारे में फिर से प्रोफेसर से पूछने की कोशिश करता है, क्योंकि आप जानते हैं, वहाँ एक नरसंहार चल रहा है। यहाँ उसकी प्रतिक्रिया है। आप कहाँ चुन सकते हैं कि यह मुफ़्त है? और रूस सहित खेलों के हाल के कुछ मेजबानों को देखें। ऐसा देश खोजना बहुत मुश्किल है जो यहाँ सहित मानवाधिकारों के मामले में समस्याग्रस्त न हो। समस्याग्रस्त और नरसंहार के बीच अंतर है। हम बात कर रहे हैं चीनी कम्युनिस्ट पार्टी द्वारा लोगों को उनके अंगों के लिए मारने की। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति भी चीन में मानवाधिकारों के हनन पर चुप रहने में अपनी भूमिका निभा रही है। इस बात को लेकर काफ़ी चिंताएँ थी कि चीन में जबरन मजदूरी करके ओलंपिक वर्दी बनाई जाएगी। खैर, आईओसी ने गहन जाँच की और अनुमान लगाया कि उन्होंने क्या निष्कर्ष निकाला। उन्हें कोई जबरन, बंधुआ, गिरमिटिया या बाल श्रम नहीं मिला। हालाँकि, मानवाधिकार समूहों ह्यूमन राइट्स वॉच और विगर क्षेत्र में जबरन श्रम को समाप्त करने के लिए गठबंधन के अनुसार के अध्ययन में कुछ मामूली विवरणों का अभाव था। जैसे कारखानों और उत्पादन स्थलों का दौरा किया, ऑडिट पद्धति और निष्कर्ष, या ये सुनिश्चित करने के लिए उठाए गए कदमों के बारे में विवरण की श्रमिकों को लेखा परीक्षकों से बात करने या उल्लंघन की रिपोर्ट करने के लिए प्रतिशोध के अधीन नहीं किया गया था।
अब जबकि यह बुरा लगता है, ध्यान रखें, हर साल कार दुर्घटनाओं में हज़ारों अमेरिकी मारे जाते हैं। इसलिए हमें शायद चुप रहना चाहिए और ओलंपिक का आनंद लेना चाहिए। चीनी सेंसर चीन के अंदर ओलंपिक की एक उचित छवि बनाए रखने में व्यस्त है। इस बीच चीन के बाहर चीनी गुर्गे भी जुटे हुए हैं। ट्विटर जैसे अमेरिकी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर प्रो चाइना अकाउंट्स पर बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक की आलोचना करने वाले हैशटैग की बाढ़ आ गई। हैशटैग फ्लडिंग क्या है? इसका मतलब है कि एक टन पोस्ट पर एक विशिष्ट हैशटैग लगाना, जिसका मूल विषय से कोई लेना देना नहीं है। एक लोकप्रिय हैशटैग की प्रभावशीलता को कम करने का लक्ष्य है ताकि अन्य ट्विटर उपयोगकर्ता इस शब्द की खोज कर सके। असंबद्ध सामग्री के झुंड को आने वाले विरोध या अन्य संगठित कार्रवाई के लिए घोषणाओं के साथ मिश्रित देखा जा सके। पिछले साल कुछ समय के लिए उन्होंने को हैशटैग फ्लड किया। इसलिए उपयोगकर्ताओं ने बीजिंग ओलंपिक की आलोचनात्मक पोस्ट के बजाय संबंधित पोस्ट का एक गुच्छा देखा। कुछ मामलों में हैशटैग फ्लडिंग ट्विटर के एंटी स्पैम सिस्टम को भी ट्रिगर करता है और फिर सभी संबंधित सामग्री को हटा दिया जाता है। अच्छी खबर यह है कि पिछले एक साल में ट्विटर चीन के प्रभाव अभियान से जुड़े खातों को हटा रहा है, जैसे वन लाख सेवेंटी थाउज़ेंड खाते। लेकिन अगर आपको इस तरह की प्रोफ़ाइल दिखाई देती है तो ये एक अच्छी शर्त है कि यह वास्तविक व्यक्ति नहीं है। और ब्रेक के बाद आते हुए अमेरिका और चीन युद्ध के लिए जाते हैं पांडा को लेकर। वापसी पर स्वागत है। इस महीने की शुरुआत में चीन और रूस ने एक संयुक्त बयान जारी किया था। इसमें कहा गया है, दोनों राज्यों के बीच मित्रता की कोई सीमा नहीं है, सहयोग के कोई निषिद्ध क्षेत्र नहीं है, कोई निषिद्ध क्षेत्र नहीं है। ऐसा लगता है कि उन्हें इसे ब्रोकबैक संयुक्त बयान कहना चाहिए, लेकिन यह इस आशंका के बीच सामने आया कि रूस यूक्रेन पर आक्रमण करेगा और यह कि चीन ताइवान पर आक्रमण करने के लिए इसे एक आवरण के रूप में उपयोग करेगा। पेंटागन के प्रेस सचिव जॉन किर्बी ने खतरे के बारे में बात की। जॉन किर्बी पेंटागन प्रेस सचिव उनके 4 फरवरी के संयुक्त बयान ने निश्चित रूप से और सबूत प्रदान किए कि चीन ने फैसला किया है कि वे यूरोप में क्या हो रहा है के संबंध में रूस के साथ खड़े होने जा रहे हैं। हम कहेंगे कि यदि आप रूस के लिए उनका मौन समर्थन करना चाहते हैं तो यह बहुत ही चिंताजनक और यूरोप में सुरक्षा स्थिति के लिए और भी अधिक अस्थिर करने वाला है। और चीन रूस गठबंधन संयुक्त राज्य अमेरिका के लिए बहुत खतरनाक हो सकता है। ऐसा नहीं है कि अमेरिका खुद को पैर में गोली मारने में सक्षम नहीं है। महामारी के शुरुआती दिनों के इतने कठिन होने का एक कारण यह था कि चीन चिकित्सा आपूर्ति श्रृंखला पर हावी था। चीन ने चिकित्सा आपूर्ति की जमाखोरी की और अमेरिका को किसी भी शिपमेंट को रोक दिया। चीन ऐसा करने में सक्षम था क्योंकि वर्षों से चिकित्सा निर्माण ने धीरे धीरे अमेरिका को सस्ते मेड इन चाइना विकल्पों के पक्ष में छोड़ दिया। जब महामारी आई तो अमेरिका के पास कुछ भी नहीं था। बेशक उस पूरी आपदा के बाद निश्चित रूप से अमेरिका ने अपना सबक सीखा है, है ना? नहीं। चीनी निर्मित कोविड परीक्षण वन लाख से अधिक सुपर बाउल प्रशंसकों को दिए गए। चीनी चिकित्सा उपकरण निर्माता एंडोन हेल्थ की कैलिफ़ोर्निया स्थित सहायक कंपनी आई हेल्थ लैब्स द्वारा परीक्षण किए गए थे। सुपर बाउल के लिए प्रशंसकों को टीकाकरण का प्रमाण और एक नकारात्मक कोविड परीक्षण दिखाने की आवश्यकता थी। इसलिए ने कन्वेंशन सेंटर में एक प्री सुपर बाउल इवेंट में आगंतुकों को वन लाख ट्वेंटी थाउज़ेंड परीक्षण किट सौंपे। लेकिन यह सिर्फ़ सुपर बाउल नहीं है। बाइडेन प्रशासन लाखों अमेरिकी परिवारों को मुफ़्त कोविड जाँच किट मुहैया कराने का प्रयास कर रहा है। सोचो कौन उनमें से बहुत कुछ बना रहा है। हाँ, इन सभी जाँच किटों में से एक तिहाई आई हेल्थ की है। दिसंबर 2021 से कंपनी ने अमेरिकी संघीय सरकार और कुछ राज्य सरकारों के साथ 2.1 बिलियन से अधिक के अनुबंध जीते हैं। और सुपर बाउल में ही एक प्रमुख विज्ञापन अभियान के बाद मुझे यकीन है कि को केवल अधिक व्यवसाय प्राप्त होगा। इस बीच ने चीन द्वारा विकसित दवाओं को लेकर चेतावनी जारी की है। ज़ाहिर है, कुछ बड़े पश्चिमी दवा निर्माता अमेरिका में चीनी दवा बेचकर अरबों बनाने की योजना बना रहे हैं। बेशक वे हैं, लेकिन यह नई चेतावनी वास्तव में इस पर ब्रेक लगा सकती है। एफडीए के अधिकारियों का कहना है कि वे चीन द्वारा विकसित दवाओं का मूल्यांकन करने वाले अध्ययनों की गुणवत्ता के बारे में चिंतित हैं। अधिकारी भी चिंतित हैं कि अमेरिकी रोगियों में दवाओं का परीक्षण नहीं किया गया है। लेकिन इसके बारे में सबसे बुरी बात यह है कि पश्चिमी दवा कंपनियाँ दवाओं के सस्ते चीनी संस्करणों का उपयोग करना चाहती हैं और हर बार की तरह यह पहले भी अन्य उत्पादों के साथ हुआ है। इसका मतलब यह है कि यह अमेरिकी कंपनियों को कारोबार से बाहर कर देगा और फिर हम अपनी चिकित्सा जरूरतों के लिए पूरी तरह से एक ऐसे शासन पर निर्भर हो जाते हैं जो राजनीतिक असंतुष्टों को उनके अंगों के लिए मार देता है। यह एक शब्द में है, बेवकूफ़ बढ़ते चीनी प्रभाव का मुकाबला करने के लिए अमेरिका सोलोमन द्वीप में एक दूतावास फिर से खोल रहा है। सोलोमन द्वीप की चीन पर बढ़ती निर्भरता ने दिसंबर में वहाँ हिंसक विरोध प्रदर्शन किया। चीन प्रशांत द्वीप राष्ट्रों के साथ गठजोड़ में अत्यधिक सैन्य और रणनीतिक मूल्य देखता है, जो अमेरिकी प्रभाव को कम करके छोड़े गए शक्ति शून्य को भरता है। अधिक जानकारी के लिए चाइना अनस्क्रिप्टेड पॉडकास्ट एपिसोड देखें। चीन अमेरिका को एशिया से बाहर निकालने की कोशिश कर रहा है। कम से कम यह एक संकेत है कि अमेरिका इतनी आसानी से हार नहीं मान रहा है। परेशान चीनी रियल एस्टेट दिग्गज एवरग्रांडे के लिए एक और बुरी खबर है। चीन की एक अदालत ने निर्माण भुगतान में चूक को लेकर 157 मिलियन डॉलर की संपत्ति को फ्रीज कर दिया है। एवरग्रांडे दुनिया की सबसे अधिक कर्जदार संपत्ति डेवलपर है। इसकी देनदारियों में 300 बिलियन डॉलर से अधिक है और ऐसा लगता है कि यह विदेशी निवेशक हैं जो सबसे ज़्यादा हारने वाले हैं। यदि केवल विदेशी निवेशक यह सीखेंगे कि चीन में विदेशी निवेशकों के साथ हमेशा ऐसा ही होता है। चाँद पर क्रैश होने वाला है चीन हाल ही में एक बड़ी कहानी सामने आई थी कि कैसे स्पेसएक्स का मलबा चाँद से टकराने वाला है। यह पता चला है कि खगोल शास्त्री ने कहा कि उनके तथ्य गलत है और यह वास्तव में एक चीनी रॉकेट का एक हिस्सा है जो चंद्रमा में दुर्घटनाग्रस्त होने वाला है। चिंता न करें, यह चीनी रॉकेट का मलबा कोई बड़ी बात नहीं है। ऐसा नहीं है कि यह चाँद या कुछ भी उड़ाने वाला है। संभवत लेकिन चिंता करने के लिए एक बड़ी बुराई है पंडो। फिर यदि आप नहीं जानते हैं तो चीन दुनिया के सभी पंडों का मालिक है। वे अनिवार्य रूप से उन्हें दुनिया भर के चिड़ियाघरों में टेन साल के अनुबंध पर एक मिलियन डॉलर प्रति वर्ष तक किराए पर देते हैं। उनके जो भी बच्चे हैं, वे अभी भी चीन के हैं। लेकिन यह बदल सकता है। रिपब्लिकन कांग्रेस की महिला नैन्सी मेस द्वारा प्रस्तावित एक नया प्रस्ताव है। यह कहता है कि संयुक्त राज्य अमेरिका में पैदा हुआ कोई भी विशाल पांडा संयुक्त राज्य से संबंधित होना चाहिए और संयुक्त राज्य अमेरिका को सहयोगी विशाल पांडा प्रजनन कार्यक्रम स्थापित करने के लिए अपने सहयोगियों के समन्वय की तलाश करनी चाहिए। वह जो पांडा को नियंत्रित करता है, वह ब्रह्मांड को नियंत्रित करता है। बेशक संकल्प कानून नहीं है। तो अगर यह पास भी हो जाता है तो इसका सीधा सा मतलब है कि कांग्रेस सोचती है कि हमें यह करना चाहिए, न कि हम इसे करने जा रहे हैं। अब मुझे इस बारे में मिश्रित भावनाएँ हैं। मैं वास्तव में पसंद करता हूँ और इसे लेकर सरकारी पीपुल्स डेली के मुँह से पहले ही झाग निकल रहा है। मैं वास्तव में वास्तव में पसंद करता हूँ। हालाँकि इसका मतलब यह भी होगा कि अमेरिका के अपने पांडा होंगे, जो मुझे पसंद नहीं है। अमेरिका विशाल पांडा के प्रजनन में इतना सफल नहीं हो जाता और फिर वे जंगल में भाग जाते हैं, एक आक्रामक प्रजाति बन जाते हैं और फिर लोगों को हेलीकॉप्टर से उनका शिकार करना शुरू करना होगा, ठीक वैसे ही जैसे हम अब जंगली सुअरों के साथ करते हैं। मैं खुद को पांडा स्टेक खाते हुए देख सकता था और यह एपिसोड PC-Doctor Toolbox द्वारा प्रायोजित है। कंप्यूटर और सॉफ्टवेयर क्रैश, हार्डवेयर विफलता और सामान्य कंप्यूटर स्लोडाउन बहुत आम है और वे सबसे बुरे समय में हो सकते हैं, जैसे कि जब आप किसी व्यावसायिक बैठक में हो या पंडों के बारे में कोई प्रस्तुति दे रहे हो, तो आपको PC-Doctor Toolbox का भी उपयोग करना चाहिए। क्रैश और अन्य सिस्टम समस्याओं को होने से पहले रोके। और हमारे पास केवल चीन के बिना सेंसर वाले दर्शकों के लिए 50% की छूट है। इस विशेष ऑफर का लाभ उठाने के लिए नीचे दिए गए लिंक और कूपन कोड का उपयोग करें। एक बार फिर मैं क्रिस चैपल हूं।